इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा असलाम आलेकूम रहमतुल्ह बरकातू इत्तिहाद न्यूज में आप सबी का खैर मगदम है बारिश तो थम गई पानी मियार भी कम हो गया येद भी कईयों ने नहीं मनाई इनके घर ही जब नहीं रहे तो येद भी मनाए तो कैसे मनाए पानी कम हो मगर आँखों में अभी भी पानी भरा हुआ है तिनका तिनका जोड़कर मकान को तामिर किया था लिहादा बारिश ने किसी को नहीं बक्षा एक तरफ मकानों की दिवारे डह गई तो इसी सैलाम ने सियासत दानों ने जिसकदर नफरत की दिवारों को खड़ा किया था खासकर हिंदू-मस्लिम के नाम और इसी नफरत की दिवारों पर अपनी सियासत की चट को सजाए जा रहे थे आज नफरत की दिवार भी डह गई और फिर से भाई चारगी की महबत आम होने लगी वैसे तो सभी धर्म भाशा के लोगों ने इसमें बिना भेदभाव के खड़मात को अंजाम दिया लेकिन ख ठोटी मुटी जरुतों को भी पूरा करनी की कोशिश की कई बेहनों ने अपने आखों में आसुला कर मुसल्मानों का शुकरिया अदा करते वे कहा कि मुसल्मान भाईयों ने जो खिद्मात अंजाम दिया इसकी तारीफ करने के लिए आमर पास अलफ़ाज नहीं है गोकाग पाचापुर अंकलगी रामदूर्ग चंदगर और दिगर इलाकों में बेलगाम शहर के मदिना मजजिद फाउंडेशन रहमान फाउंडेशन बेलगाम रिलीफ फाउंडेशन टीपू सेना इंडियन मुसलिम लीग पॉपुलर फ्रंट अबदालशा यूद कलब औ अबदालशा मस्जीद और दिगर तन्जीमों ने किसी भी धर्मभाशा का भेदबाव ना करते हुए बाड़ मतासरीन के घरों तक पहुंच कर मदद की मैं तो यह कहना चाहूंगा कि घरों तक नहीं बलकि दिलों तक पहुंच कर तमाम समाजी खिदमदगार तन्जीमों के कारकुने ने दिन रात एक करके काम किया और इन्सानियत की मिसाल को कायम किया यह वह हकीकत है के हकुमत के हाथ समाजِ خدمات को अंजाम देने वाले तन्जिमो के कारकून ही हर तरफ नज़र आ रहे थे, वहीं सरकारी आमला गायब नज़र आ रहा था कुछ फिरकापरस नफरत की सियासत के जरिये जो दिवार दो धर्मों के दर्मियान खड़ा कर चुके थे इससे एक आखिर कुद्रक ने अपना कहर नाजल कर गिरा दिया और यह पैगाम दिया कि इनसान के अख्तियार में कुछ भी नहीं है तुम चाहे जितना साज़िशे चलते रहो आखिर फैसला हमी करेंगे तमाम तंजिमों ने समाज खिदमात की इसकदर मिसाल कायम की कि बाड़ मतासरीन की आखों में आसू गए और वो जजबाती हो गए फिरकापरस सोच और फिक्र के लोगों को ये सोचने पर ये कहर सोचने पर मजबूर कर गया कि बरसो हमने कोशिशे तो कर ली थी नफरत दुश्मनी अदावत की जो दीवारे मॉबलिंचिंग गोरक्षा लौजाद रामंदिर तीन तला के जरिये से जो खड़ा की थी कुछ ही दिनों की बारिश ने इसे ढढ़ा दिया खैर इस सबकामोज बारिश ने और तवाई ने कई पैगामात तो दिये कईयों का कहना है कि इस तरह की बारिश हमने इससे पहले कभी नहीं देखी थी एक तरफ जहां समाजे खिदमात को बड़े खुरूस के साथ और लाख और राज़ करने के लिए कुछ लोग अंजाम दे रहे थे तो वही कुछ लोगों ने इसमें भी अपना मुफाद देखने वाले मौजूद थे खैर अवाम को हर दोर में हर हाल में चौकरना रहना चाहिए एक और पहलो यह भी रहा कि बेकसूर लोगों को जानवरों के नाम पर कतल करने वाले उन जानवरों का क्या करेंगे जो बारिख की जब में आकर मर चुके है इंतजामिया से अवाम नाराज है क्योंकि मरे वे जानवर तक उठाने वाला कोई नहीं है वह गोरक्षक भी कहां गए जो गांगांव हर सड़क हाईवे पर खड़े होकर गाड़ियों की तलाशी लेते ते और बेकसूर लोगों को बेरहमी से पीटते थे एकड़ों की ताइदात में जानवर मरे पड़े हुए हैं आज पानी तकरीवन उतर चुका है बंबई बैंगलोर सड़क भी खुल चुकी है गोकाक संधती खानापूर में अगर जानवर नहीं उठाए गए तो महामारी प्लेग जैसी बिमारियां होने के इमकानात ज्यादा रोशन है गिरते मकानात को देखकर आखों में आसू है तो मरे वे जानवरों की बदबुआ बिमारियों के दावत देने के कागार पर है हुकूमत को जल्द चाहिए कि मरे वे जानवरों को उठाए वरना जो लोग बाड़ में बजगए हो सकता है कि वो बिमारी की चपेट में आ जाए इत्याद नूज देखने के लिए शुक्रिया अल्ला हाफिस झालों के लिए जाए नुक्रियों आ जा जानवरों के वो बिमार्ना सब बार ऑड़ को जा रहता है shit झालों के जानवरों के बाड़ों कि मरें जाए जाए हुआ हाँ झाल झाल